हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Gayatri medical में, जहां आप पाते हैं दवाइयों की संपूर्ण जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे aspirin tablet के बारे में, जानेंगे इस टेबलेट के brand name, drug strength, use, dose, side effect और प्रिकॉशंस के बारे में। और वीडियो के लास्ट में जानेंगे इस टेबलेट के साथ कौन कौन से ड्रग इंटरेक्ट करते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक, जिससे कि आपको इस टेबलेट के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। Aspirin tablet की बात करते हैं तो इसको एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड भी कहते हैं। यह एक एंटी प्लेटलेट्स ड्रग है जो कि खून की नसों में क्लोट बन जाता है, उसको बनने से रोकती है। और साथ ही यह n s a i d group की दवा है जो कि दर्द तथा सूजन के ट्रीटमेंट में यूज की जाती है। अब बात कर लेते हैं ड्रग स्ट्रेंथ की। इस टेबलेट के ड्रग स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो यह आपको पिचहत्तर एम जी, एक सौ पचास एम जी, तीन सौ पच्चीस एम जी के अलग अलग स्ट्रेंथ में market में आसानी से मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं ब्रांड नेम की। इस टेबलेट के ब्रांड नेम की बात करते हैं तो यह आपको market में बहुत सारे ब्रांड नेम से मिल जाती है, जैसे Ecosprin, Disprin, delisprin, एस्कॉर्ट या कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम में। हो सकता है आपके एरिया में किसी और ब्रांड नेम से मिले तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्राइस की। इस टेबलेट की एक स्ट्रिप की एवरेज प्राइस पाँच रुपये से लगाकर दस रुपये तक होती है और जो यह प्राइस है ब्रांड टू ब्रांड अलग-अलग हो सकती है। अब बात कर लेते हैं यूज़ की। इस टेबलेट के यूज़ की बात करते हैं तो जैसा कि हम जानते हैं कि यह एक n s a i d class की दवा है और यह दर्द तथा सूजन को कम करने के लिए यूज़ की जाती है और साथ ही यह टेबलेट ब्लड वेसल में blood clot को होने से रोकती है। जैसे यदि किसी व्यक्ति को टेंशन हेडेक होता है तो उसको ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। और साथ ही यदि किसी व्यक्ति को माइग्रेन के कारण सिरदर्द होता है और यह जो सिरदर्द होता है यह कुछ समय के लिए होता है तो उसको भी ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को क्लस्टर हेडेक नाम की बीमारी हो जाती है तो इस बीमारी में व्यक्ति की आंखों के चारों ओर दर्द होता है, आंखों में से पानी निकलता है, आंखों के जस्ट ऊपर सिर दर्द होता है तो उसको भी ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। और साथ ही यदि किसी व्यक्ति को बुखार आ जाता है तो उस समय भी इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को अर्थराइटिस नाम की बीमारी हो जाती है तो इस बीमारी में व्यक्ति की हड्डी तथा हड्डी के जॉइंट्स में दर्द तथा सूजन की समस्या रहती है तो उसको भी ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है।
यदि किसी व्यक्ति को एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम नाम की बीमारी हो जाती है और इस बीमारी के लक्षण की बात करते हैं तो यह हार्ट अटैक के सिमिलर होता है, जैसे चेस्ट में प्रेशर महसूस करना, चेस्ट, आर्म तथा जबड़े में एक साथ दर्द होना, सांस लेने में प्रॉब्लम होना, इस प्रकार के कुछ लक्षण दिखाई देते हैं तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा यह टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है। यदि किसी व्यक्ति को कावासाकी डिसीज नाम की बीमारी हो जाती है तो इस बीमारी में व्यक्ति की जो ब्लड वेसल है उसमें सूजन आ जाती है, जिसके कारण से ब्लड आसानी से फ्लो नहीं हो पाता है और व्यक्ति के हार्ट पर प्रेशर पड़ता है, तो उसको भी ठीक करने के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और साथ ही यदि किसी व्यक्ति को हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो या किसी व्यक्ति को ब्लड वेजल में blood clot होता है तो उस व्यक्ति को यह टैबलेट काफ़ी लंबे समय तक दी जाती है और उस व्यक्ति को इस टैबलेट से काफ़ी फ़ायदा भी मिलता है। यदि किसी व्यक्ति को कोलोरेक्टल कैंसर नाम की बीमारी हो जाती है तो इस बीमारी में व्यक्ति के जो लार्ज इंटेस्टाइन है तथा रेक्टल है उसमें कैंसर हो जाता है। इस बीमारी के लक्षण की बात करते हैं तो इस बीमारी में व्यक्ति को स्टूल के साथ ब्लड आना, वजन कम होना, थकान महसूस होना, कमजोरी होना, इस प्रकार के कुछ लक्षण दिखाई देते हैं तो उस समय इस टैबलेट को सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में यूज़ किया जाता है। इस प्रकार इन सभी बीमारियों को ठीक करने के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार किसी अन्य बीमारी में भी इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। इस टैबलेट को लेते समय आप एक बात का विशेष ध्यान रखें, यदि आप इस टैबलेट को लंबे समय तक लेते हैं तो आप प्लेटलेट्स काउंटिंग जरूर करा लें, क्योंकि यह टैबलेट प्लेटलेट्स काउंटिंग को कम कर देती है। अब बात कर लेते हैं डोज की। इस टैबलेट के डोज की बात करते हैं तो इस टैबलेट को व्यक्ति की बीमारी के हिसाब से इस टैबलेट का डोज दिया जाता है। इस टैबलेट के कॉमन डोज की बात करते हैं तो एडल्ट व्यक्ति को पिचहत्तर एम जी की टैबलेट दिन में एक बार खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है और इस टैबलेट को अगले दिन उस समय लिया जाता है जब आपने पहला डोज लिया था, यानी कि आपने इस टैबलेट का पहला डोज शाम को लिया था तो अगले दिन भी आपको शाम को ही इस टैबलेट का डोज लेना होता है। और यदि आप इस टैबलेट को शाम को खाना खाने के बाद लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इमरजेंसी डोज की बात की जाए तो सिरदर्द के लिए पिचहत्तर एम जी की टैबलेट यदि किसी को दी जाती है तो 15 से 20 मिनट में उसका सिरदर्द बंद कर देती है। और इस दवा को ओल्ड एज व्यक्ति को काफ़ी लंबे समय तक दी जाती है, जिससे कि उनका जो ब्लड वेसल में blood clot होता है वो blood clot नहीं होता है। अब बात कर लेते हैं साइड इफेक्ट की। इस टैबलेट के साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो इस टैबलेट के कुछ कॉमन side effect हो सकते हैं, जैसे abdominal pain, stomach bleeding, heart burn, yellow eyes, yellow skin, heart rate irregular, constipations, इस प्रकार के कुछ कॉमन side effect हो सकते हैं। इसके अलावा अगर और कोई side effect होते हैं तो इस टैबलेट को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
अब बात कर लेते हैं ड्रग इंटरेक्शन के बारे में। यदि आप aspirin tablet लेते हैं तो आपको कौन कौन से ड्रग नहीं ले सकते, तो इसमें सबसे पहले acetazolamide, ammonium chloride, anti diabetes drug, warfarin, phenytoin, valproic acid. इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन है जो इस टेबलेट के साथ नहीं ले सकते, ये इंटरेक्ट करती है। इसीलिए आप जब भी किसी भी प्रकार की कोई मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं, जिससे कि आपको डॉक्टर उस मेडिसिन के अकॉर्डिंग दूसरी मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब कर सके। अब बात कर लेते हैं प्रिकॉशंस की। इस टेबलेट के प्रिकॉशंस की बात करते हैं तो यदि किसी व्यक्ति को इस टेबलेट से किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इस टेबलेट का दोबारा यूज़ ना करें। यदि कोई व्यक्ति आइबुप्रोफेन या नेप्रोक्सन टेबलेट से एलर्जिक है तो उसे aspirin tablet नहीं दी जाती है। यदि कोई व्यक्ति aspirin tablet का यूज़ करता है तो उस समय आप अल्कोहल का सेवन न करें। यदि आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तो आपको अचानक से ब्लीडिंग हो सकती है, खून की उल्टी हो सकती है, इसलिए आप इस टेबलेट के साथ अल्कोहल का सेवन बिल्कुल ना करें। और वैसे भी अल्कोहल स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। यदि कोई लेडीज़ प्रेग्नेंट है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उसे भी यह टेबलेट नहीं दी जाती है। यदि किसी व्यक्ति को पेप्टिक अल्सर यानी पेट में छाले हो या ब्लीडिंग डिसऑर्डर की प्रॉब्लम हो तो उसे भी यह टेबलेट नहीं दी जाती है। यदि कोई व्यक्ति पहले से खून पतला करने की किसी भी प्रकार की कोई दवा ले रहा है तो उसे भी यह दवा नहीं दी जाती है। यदि आप किसी भी प्रकार की कोई मेडिसिन का यूज़ करते हैं या आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप अपनी मर्जी से किसी भी प्रकार की कोई मेडिसिन का यूज़ ना करें। आप अपने डॉक्टर या किसी फार्मासिस्ट की सलाह से ही मेडिसिन का यूज़ करें। उम्मीद करता हूं कि आपको aspirin tablet के बारे में पूरी जानकारी मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।